JPSC ने साल 2022 का अपना कलेंडर जारी कर दिया है और इस कलेंडर के नुसार गार्वी JPSC का विग्यापन कब तक जारी हो सकता है साथ ही आपको यह जानने को मिलेगा JPSC में इस बार क्या बड़ा बदला होने जा रहा है तो देखते हैं JPSC से समधित महतपूर अपडेट दो से महने बचे हैं उसका कलेंडर जारी किया है नौवंबर और दिसंबर इसमें क्या क्या होने जा रहा है तो इस कलेंडर में तेरा परिछाओं का जिक्र किया गया है तेरा परिछाओं में से सारे जो हैं इसका इंटरव्यू का सेड्यूल दिया गया है इसमें इस परिछा कलेंडर में कहीं भी एगार्वी JPSC का जिकर नहीं किया गया है लेकिन जो दिसंबर तक इसकी भाइलिड है उसके बाद जो कलेंडर जारी होगा इसमें आगे जो एगार्वी JPSC का विज्यापन आने वाला है इसका जिकर होगा और JPSC में इस पर क्या बड़ा बदलाव होने वाला है या जान लिजिए तो JPSC में इस पर सबसे बड़ा बदलाव जो है PT में आरक्षन से संब्दित होगा क्योंकि JPSC में आजकल जो इसका नियाम है इसमें सिंगल रिजर्वेशन मिलता है तो इसके संब्द में आरक्षन में बदलाव से संब्दित एक कमेटी का निर्वान किया गया था उस कमेटी ने अपना रिकमेंड सरकार को सौंग दिया है अब इस पर नेकिन इस पर निर्ने नहीं लिया गया है सरकारी अस्तर पर किस कमेटी ने जो सिफारिस किया है इसमें क्या बदलाव किया जाएगा अगर बात करें JPSC 11 का विग्यापन कब तक आ सकता है 11 वी JPSC का विग्यापन जो है 2022 में जारी नहीं होने जा रहा है इसका विग्यापन 2030 में आपको देखने को मिलेगा और इस बार JPSC में सरकार का मनसा है तो इसको 11 वी JPSC ना रखके इसको 11 से 20 वी JPSC तक संयुक्त JPSC का विग्यापन जारी किया जाएगा जिस तरह 7 वी JPSC में 7 वी से लेके 10 वी तक रखा गया कि वोल संख्य नाम बढ़ा दिया गया नाम में संख्या जोड दिया गया 7 वी से 10 वी काने का 7, 8, 9, 10 इसमें 4 साल का बोलकि 4 साल का हम JPSC निकाल रहे हैं और इस बार बोलेगा कि हम 10 साल का JPSC निकाल रहे हैं कि 11 से 20 वी का JPSC का विग्यापन 2030 में जारी होगा क्योंकि लेकिन सीटों की संख्या क्या रहेगी सीटों की संख्या जो है इसका आकड़ा भी सरकार के पास पर नहीं है कि कितने सीट भेकेंट है अगर आपके पास कहीं से भी समाचार आता है कि गार्मी से 20 वी buna JPSC में कुछ जीतना सीट आ रहा है या सारा सर गलत है और या तो एक अनुवान के बेस्पेर हो सकता है क्योंकि सरकार के पास अगर अभी आगड़ा की बात करें तो अभी आगड़ा के नुसर मातर 46 सीटों की अधियाचना सरकार के पास पहुँची है जेपेसी में विक्यापन के लिए लेकिन सरकारी अस्तर पे और इसे विभागों से मागा जाएगा तो धीरे से धीरे भेजा जाएगा लेकिन अभी मातर 46 पत का अधियाचना जो सरकार को मिला है कि इतने पोश्ट खाली है किसी डिपार्टमेंट ने भेजा हुए है तो इस पार भी जेपेसी में यही होगा कि दस्वी से साथ्वी से इसको तो दस्वी गार्वी कर दिया आठ्वी नवी सारा इंक्लूड कर दिया लेकिन अगर वेकेंसी अगर पोश्ट की बात करें तो पोश्ट सेम रहा है 252 पोश्ट ही रहा है और इस बार भी एकार्वी से लेके बिश्वी करने वाली है सरकार की तरफ से यह इंटरनल न्यूज निकल के आई है या 100% authentic न्यूज है कि इसको एकार्वी जेपेसी ना बोलके इकार्वी से बिश्वी तक संयुक्त जेपेसी के रूप में इसको निखाला जाएगा विग्यापन लेकिन सबसे बड़ी बात है 2022 में इसका विग्यापन नहीं जारी होगा 2023 में इसका विग्यापन आपको देखने को मिलेगा